सिर्फ 15 दिन ये दो उपाय कर लो, बिना दवा के ही आप अपने cholesterol को कंट्रोल में कर लेंगे। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि cholesterol आप घर बैठकर ही कैसे सही कर सकते हैं, वो भी बिना दवा के। दोस्तों cholesterol क्या होता है? ये एक तरह का वसा यानी कि मोम जैसा पदार्थ होता है जो शरीर में कोशिका झिल्ली और कुछ hormones और vitamin D बनाने के लिए महत्वपूर्ण है। Cholesterol दो तरह का होता है, एचडीएल और एलडीएल। एचडीएल यानी कि हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन, इसे अच्छा cholesterol माना जाता है, और दूसरा होता है एलडीएल यानी लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन, इसे बैड cholesterol भी कहा जाता है। तो बैड cholesterol जो होता है वो खून के प्रवाह की जो नलियां होती हैं उसमें जमा होने लगता है, जिससे हमें हार्ट संबंधी प्रॉब्लम आने लगती है। तो हमारे शरीर में इन दोनों cholesterol का बैलेंस होना बहुत ही ज़रूरी है। दोस्तों cholesterol आज की डेट में ऐसी मुसीबत बन चुका है कि युवा हो या फिर बूढ़े व्यक्ति या फिर बच्चे ही क्यों ना हो, सभी के लिए खतरा बन चुका है और इसमें हमें चौकन्ना रहने की भी ज़रूरत है। दोस्तों ये एक ऐसा खतरा है, जब ये आता है ना तो आपको कानों कान खबर नहीं होती और अचानक से कुछ ऐसा हो जाता है जो संभालना बहुत ही मुश्किल काम हो जाता है। जब ये मुसीबत इतनी बड़ी है तो क्यों ना आज से ही हम इसको सही करने के लिए कुछ ऐसे कदम उठा लें जिससे ये प्रॉब्लम आपके सामने कभी ना आए। दोस्तों cholesterol से बचने के लिए आप अपने घर में ही स्टेप बाय स्टेप कुछ प्लानिंग बना सकते हैं जिससे आप cholesterol से बचे रहेंगे। Cholesterol बढ़ने की स्थिति नहीं आएगी, ना ही आपको हार्ट संबंधी कोई प्रॉब्लम आएगी। तो चलिए आपको बताते हैं आपने कौन से दो नुस्खे लेने हैं जिसके प्रयोग से आप अपने cholesterol को खुद ब खुद सही कर सकते हैं। दोस्तों cholesterol शरीर की ज़रूरत होती है। Cholesterol एक केमिकल कंपाउंड होता है जिसकी ज़रूरत सेल के निर्माण और hormones के लिए होती है। इसके सिर्फ बढ़ जाने पर आपके शरीर को नुकसान होने लगता है, हार्ट डिजीज़, हार्ट अटैक जैसी प्रॉब्लम आपके सामने आ जाती है। तो चलिए आपको बताते हैं वो दो नुस्खे कौन से हैं। पहला नुस्खा, पहला नुस्खा आपने करना है अर्जुन की छाल के साथ। अर्जुन की छाल आपको पंसारी की दुकान से इजीली मिल जाएगी या फिर आप सड़क के किनारे अर्जुन के पेड़ खड़े होते हैं उससे भी छाल ले सकते हैं। आपने क्या करना है, एक गिलास पानी लेना है और अर्जुन की छाल को साफ करके पानी में डालना है। इस तरह से एक दो टुकड़े ले लें और पानी में डाल लें। साथ ही आपने दालचीनी डालनी है चुटकी भर और इस पानी को आपने उबालना है। उबालना कब तक है? जब तक ये आधा ना हो जाए। जब आपका पानी आधा हो जाएगा, यानी एक गिलास पानी लिया था आपने, आधा गिलास हो जाएगा तब तक आपने इसको उबालना है और उबालने के बाद आपने इसको गरम-गरम ही पी लेना है। ऐसा आपने 15 दिन करना है। करना कब है? इसको आपने लेना है शाम को खाना खाने से एक घंटा पहले। आप देखना 15 दिन में कि आपकी cholesterol वाली समस्या कैसे सही होती है।
इससे क्या होगा, आपके शरीर में खून पतला होगा, पतला होने की वजह से आपको cholesterol की समस्या नहीं होगी। तो ये तो करना है आपने पहला उपाय। दूसरा उपाय आपने लहसुन के साथ करना है। जैसे कि आप सुबह उठते हैं खाली पेट आपने लहसुन का सेवन करना है। वो कैसे करना है, आपने दो से तीन कली लहसुन की लेनी है और उसे थोड़ा सा कूट लेना है, छील कर कूट लेना है और कूट कर आपने दो से तीन मिनट इसको ऐसे ही रखा रहने देना है और फिर आपने गर्म पानी के साथ इसका सेवन करना है। दोस्तों, यदि आप इसका सेवन पानी के साथ नहीं कर सकते तो लहसुन को आप दूध में डालकर भी ले सकते हैं, आपको बहुत बढ़िया रिजल्ट मिलेंगे। तो पंद्रह दिन तक आपने इन दोनों नुस्खों का सेवन करना है। लहसुन वाला नुस्खा आप सुबह कर लें खाली पेट और अर्जुन की छाल वाला नुस्खा आप शाम को कर लें। दोनों ही नुस्खे लाजवाब है, पंद्रह दिन में आपको रिजल्ट मिलेंगे। तो दोस्तों, ये दो नुस्खे हैं जिनसे आप अपने cholesterol को सही कर सकते हैं और cholesterol ही नहीं, आपका हार्ट भी मजबूत होगा इनसे, आपको डायबिटीज़ की प्रॉब्लम है वो भी सही हो जाएगी, जोड़ों में दर्द है वो भी सही होगा, आपके शरीर में यानी कि काफ़ी बीमारियों का ये हल करेगा। तो आप आज से ही इन दोनों नुस्खे का सेवन करना शुरू करें और अपने लिए फ़ायदा उठाएं। तो है ना कमाल की बात, आप घर बैठकर ही पंद्रह दिन में आप अपने cholesterol को सही कर सकते हैं। cholesterol ही नहीं, आप अपने शरीर को ताकतवर भी बना सकते हैं, मजबूत बना सकते हैं और बीमारियों से दूर रख सकते हैं। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको आज की हमारी वीडियो? अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों आपको नेक्स्ट रेमेडी के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक धन्यवाद।